हलो और वल्कम तो माई चानल इलेक्ट्रिकल कंसेप्ट दोस्तों आज का यह वीडियो में आपको मैं दिखाने वाला हूँ एक कि प्रफर करक्शन कैसे करते उसका प्रफर आइडेंटिफिकेशन के लिए के से फिरूलिंग करते और कैसी तरीका से उसको टर्मीनेशन भी करना चाहिए दोस्तों यह जो देखें आपके सामने एक टीपी ऑन डीबी है यह इंटिपीए और यह दो ये 12 यो क्या है ठीक है मतलब 12 सिंगिल पोल डीवी लगाने के लिए प्रोविजन है तो ये 12 ये 12 ये 12 12 12 मतलब 12 ये टीपीन डीवी से हम लोग 36 आउटगोइंग जा सकता है ठीक है दोस्तों ये जो 4 पोल एमसी भी लगा है ये उसका इंकमर के लिए जो पैनल से मेन पैनल से किर या मीटर से यहां पे सपला आता है वो नीचे से आता है इसके लिए हम लोगो ने केबल डाल के रखा है उसका टर्मिनेशन करेंगे यहां पे हम लोगोने उसके लिए मिन चोड़ा है कहल मार के कैबल ऐसे आके इसमें कानक्ट हो जाएगा into येलो ब्लू और ब्लाक ठेके दोस्तों यह हो गया तो मतलब रेड येलो और ब्लू है उसका जो सर्कुटिंग सब आया है मैं आपको दिखा था हूं ठीक है दोस्तों यह देखिये हमने कंडिटिंग करके रखा करके से प्रपर हुए में हम लोग ने जी आइंक करके लाया है यह सब कन्टीट है ना इसलिए वह आपके सामने यह लटकरी लाइट लगाने के लिए ठीके और यह red कलर का है इसका मतलब यह आर का सर्कीट है थिक है तो यह सब मेने के आपके सब्ढ़ bearing के बाद परने के माइन से यह बंच बनाके उसको दोस्तो आप नीचे देखिए नीचे सेंटर किया है रेड का सभी सर्कीट है दो यहां सेंटर किया है यहास और यह जुज़ले के बाद सब इधर आ रहा है क्योंकि यह रेड पे आके पर टर्मिनेशन होए जैसे है 1 2 3 4 5 6 साथ रेड का इधर टर्मिनेशन हो गये ठीक है और तीन वह रहे दोस्ता आता है यह जैसे कि तीन वह रहे ना रेड और ब्लाक है ग्रीन है यह फेज के लिए यह नीटरल और यह अर्थिंग के लिए तो दोस्तों फेज तो इसमें आ गया और उसका जो नीटरल है न टख है और यह आचाए यह तो इसका नजदिक रखा है ताकि आपको ड्रेसिंग करने के लिए यहीं होगा इरेड क यह होगया face neutral और आरफिंग दोस्तों लेसे देखेंगे आप y यह आउट गोईञ यह आउटगोईंग को गया बुट्व आउटगोईंग हैarya की urgency में का इन कमर में गया ठीक है और बुट्वा जो आउटगोइंग यह सब आउटगोईंग है यह एक sorting link कहते हैं यह sorting link कहते हैं सभी NCV को outgoing मतलब इसका supply आ गया और supply के बाद यह सब है यह सभी circuit चला गया light को फ्यान को जो भी है सब देखिए यह Y का भी देखिए आप दोस्तों Y का सब phase इदर आ गया इसका आउट्गोइंग में उसका neutral इदर आ गया और इसका आर्थ इदर आ गया तो यह क्या हो गया दोस्तों सब नजदी नजदिक में हो गया तो इसके लिए प्रफर फीनिश हो गया यह आप देखिए बीक यहां पर दिया राइट सेड में यह उसका phase आ गया ठीक है पहले त का neutral देखिए यह neutral लिंग को आ गया ठीक है दोस्तों तो यह क्यों गया प्रफर डीवी का मतलब ड्रेसिंग कैसे करते है प्रफर नेमिंग के साथ और यह आप देखेंगे ना यह जो केबल जो कनेक्ट हो है ना वह प्रफर इसके साथ कनेक्ट हो है क्या बलते है उसको रहता है वह हीट होता है और प्रोब्लेम मता है इसलिए दोस्तों आपना यह देखिए आप एक लॉग इसको लॉग है यह मार्केट में बहुत कम पैसे में मिल जाता है आप यह लग लगा के हमेंसा डी बी का केबल का कनेक्ष्ण किजिए लग लगा यह फेरुल लगा यह आप connection किजिए ताकि आपका proper safety रहेगा और यह गरम नहीं होगा कि लूज contact रहेगा ना गरम होगा गरम रहेगा तो वह जलने का भी burn का भी कभी chances होता है इसलिए इसको ऐसा यह बहुत कम पैसा में मिलता मार्केट में तो इसके लिए उसको proper way में उसको cable लग लगा के उसको termination करना चाहिए दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको प्लीज सब्सक्राइब किजिए चानल को like किजिए वीडियो को comment भी किजिए और please share